मानव इस धारा का सबसे विचित्र प्राणी है। उसकी बुद्धि और उसकी सोचने की क्षमता जितनी भिन्न है अलग प्राणियों से, वो उतना ही भयंकर तरीके से सोचता है। जब तक किसी चीज़ को ईश्वरीय नहीं घोषित कर देता, उसकी सांसों को चैन ही नहीं पड़ता है। हर चीज़ ईश्वरीय है, हर अवतार ईश्वरीय। आज मदर्स डे तो अब मदर्स देवी माता, फिर ईश्वरीय अवतार है। तो कई सौ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें मानव खुद को सर्वोपरि रख के आत्मा भटकेगी तो मनुष्य की, बाकी प्राणियों में तो आत्मा है ही नहीं। उनके शरीरों का संचालन तो बिना आत्मा के होता है। भूत प्रेत बनेंगे तो मनुष्य मरने के बाद। इस तरीके से खुद को इतनी हाईएस्ट पोजीशन पे बैठा हुआ, जैसे मौत होती है तो केवल मानव की, बाकी प्राणी तो मरते ही नहीं है। तो आज मैं यही मातृ दिवस के उपलक्ष्य में देख रही हूँ सुबह से सोशल मीडिया पे बड़ी अच्छी अच्छी पोस्ट माता के साथ। माता तो पक्षियों की भी है। किसी जानवर जो आए हैं, उत्पत्ति का, सृजन का अधिकार, वो सिर्फ़ एक मादा जो है इस प्रकृति का रूप, एक नर, एक मादा तो मादा को है। ये तो नहीं कहते कि हमारी माता ईश्वरीय हैं, देवियाँ हैं। ये सामान्य ढंग से जीवन जैसे चलना चाहिए, वैसे चलाते हैं। और एक दिन यहाँ से मुक्ति पाकर इस तरह से निकल जाते हैं। लेकिन ईश्वर का रूप, उसको नया रूप देने का काम मानवीय सोच का ही है। तो माताओं को देवी घोषित कर दिया है। अब हर स्त्री देवी है, पर उस देवी को दुनिया में कोई लाना भी नहीं चाहता है। अगर वो देवी दुनिया में आ गई और माता माँ बनने तक के सफ़र में ममता का कॉन्सेप्ट आता है कि ममता ममता से सर्वोपरि कुछ नहीं है। लेकिन इसी ममता के ऊपर जो मैंने सोचा, मैंने समझा अपनी लाइफ से तो एक प्लान्ड घोंसला है। कुछ भी नहीं है, एक बहुत ही सिस्टमेटिक घोंसला को फ्रेमवर्क है और कुछ नहीं। ममता, स्त्री एक बेटी को जन्म दे तो उसकी ममता नहीं है। जब एक पुत्र को जन्म देगी तो उसका ममता का स्थान ही बहुत ऊँचा हो जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा ममता चली जाती है। फिर वही पुत्र जिस दिन ब्याह देगी, शादी कर देगी, उसके अकॉर्डिंग चल रहा है सब कुछ तो वो माँ ठीक ममता है। लेकिन एक दिन, किसी दिन अचानक वो बेटा अपने हिसाब से कोई फैसला ले ले तो एक एक माँ की ममता का कहाँ चला जाता है वो रूप? तो उसका ऐसा अहंकार सामने आएगा, फिर चाहे जो मर्ज़ी हो जाए, वो विनाश लाके ही हटेगी उस पुत्र के जीवन में।
फिर ये ममता का कौन सा भयानक रूप है? ऐसी एक स्त्री नहीं, मैंने हज़ारों केस देखे, जहाँ उनके अहंकार पे चोट हुई, वो औरतें अपने ही पुत्रों के नाश में लग गई। किसी भी रूप में, कहीं भी उनका काम ही है। फिर ये ममता कहाँ है? ममता सिर्फ़ उस समय तक ममता है जब तक वो बच्चा उस स्त्री के अकॉर्डिंग चल रहा है, अपने सपने उसमें देख रही है, ये है, वो है, और एक आगे जिस जिस दिन बच्चे ने अपने तरीके से सोचना शुरू कर दिया, उस दिन ममता का असली तमाशा शुरू हो जाता है। फिर ना कोई ममता है, ना कोई कुछ और है। कई बार मैं सोशल मीडिया पे देखती हूँ, बहुत बुज़ुर्ग बूढ़ियाँ बेचारी जिनकी टांगे भी जुड़ी होती डंडे खा रही होती हैं सड़कों पर। फिर ये कौन देवियाँ हैं जो सड़कों पे आती हैं डंडे खाती हुई? ये वही देवियाँ हैं, वो वही देवियाँ हैं जिनको समाज ने देवी अवतार घोषित किया, देवियाँ बनकर इन्होंने किसी और स्त्री का जीवन उजाड़ा है। और फिर अंत समय जब आता है तो सड़कों पे आती हैं। फिर ये देवीपन कहाँ चला जाता है? तो ये जो व्यवस्था है, अगर उसमें इतना देवीपन ना लाया जाए, सामान्य ढंग से जीवन को जीने दें तो ना ये मार कुटाई के दिन आएँगे, ना इस तरीके की वीडियो वायरल होंगे कि कोई बुढ़िया घर से निकाल के बाहर फेंकी हुई है या कुछ और है। इस तरीके के केस बहुत ज़्यादा वायरल होते हैं, बहुत मैंने देखे। कई दिनों से ये चीज़ें मन में चली थी कि यार माँ की ममता अगर इतनी सर्वोपरि है तो ममता उस वक्त कहाँ जाती है? जब एक बेटा अपने तरीके से अपने जीवन में आगे बढ़ रहा होता है, तब वो माँ वहाँ क्या रूप निभा रही है? किस रूप में आती है वो सत्यानाश करने के लिए? तब ममता कहाँ जाती है? फिर वो बेटा उस माँ के माया जाल में फंस फंस के अपने गृहस्थ को उजाड़ पुचाड़ के जब बैठ जाएगा, फिर उस माँ की ममता अमर हो गई। अमर हो गई वो माँ। वो क्यों नहीं है? माता को माताएँ होती हैं यहाँ। बस ये जो हमारे काव्यों में कुछ लिख दिया है कि माता को माता नहीं है, पूत कपूत हैं, यह माता भी कुमाताएँ हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और बहुत सी स्त्रियाँ हैं जो कुमाताओं का रोल निभाती हैं और निभाती रहेंगी आगे तक। कभी गौर से मंथन करना, ढंग से झांकना कभी, आपको ये चरित्र कई जगहों पे मिल जाएँगे जिस तरीके से मैंने कहा। बहुत सी स्त्रियाँ हैं जो इस तरीके का अपना असली रूप निभा के जाएँगी इस दुनिया से। तो उनको देवियाँ पूजना कि माँ देवी है, देवी अवतार है, हमारे लिए कष्ट सहती है, भाई नहीं, कुछ नहीं है ऐसा। ऐसा कुछ नहीं है। उस संतान को लाना उसकी इच्छा थी, वो खुद नहीं आई है। फिर लिख दिया कि जी माँ के कर्ज से उर्ण नहीं हो सकते, ये नहीं हो सकता, सब वो है। इज़्ज़त करो, ठीक है, अच्छी बात है, माँ से प्यार भी होता है कि बच्चा माँ को ही देखता है, जाए जाए ये चीज़ें। पर ऐसा कि बस भाई माँ के बिना तो ये है वो है, इतना भयंकर रूप मत दो।
सर्वोपरि ईश्वर घोषित मत करो। तो ये सारी व्यवस्था चरमराई है इसी वजह से। जानवरों में व्यवस्था नहीं है, ना इतनी उनमें मारकूट है, ना ईर्ष्या द्वेष है। बहुत कम वो किसी विवादों में उलझते हैं। लेकिन मनुष्य अपनी इन्हीं ईश्वरीय, हर चीज़ ईश्वरीय घोषित कर करके एक गंदी व्यवस्था को जन्म देता है और ताउम्र उसमें घुटते रहो। तो मातृ दिवस के उपलक्ष्य में ममता का जो, माँ की ममता का बहुत गहराई से कोई खंडन करना चाहेगा तो शायद यही निकलेगा। और इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। ममता एक प्लान्ड घोंसला।